वेलकम टू माई चैनल पूरफ खमकर निव प्रोड़क्ट आज की वीडियो में आप सभी लोगों का सौगत हैं चलिए अब इसकी कंट्रोल पैनल की जानकारी लेते हैं आपको मैं बता दू इसकी कंट्रोल पैनल की डेमो वीडियो मैंने डिटेल्स में बनाई हुई है एक्वाप्रीजो में कपड़े ड्राय नहीं होते हैं इसमें सिर्फ वाश और रिंस होते हैं स्पीन का प्रोग्राम इसमें नहीं चलता हैं जीन्स बेटशीट वगरे एनर्जी सेविंग में रिंस और स्पीन मतलब इसमें कपड़े वाश नहीं होते हैं अगर आपने कपड़े भाहर से वाउस कर लिए तो आप इसमें स्रिफ रिंस और स्पीन कर सकते हैं यह लाश्ट वाला होता है इको टप क्लीन मतलब हर मेने में आपको यह टप क्लीन करना होता है प्रोग्राम सेट करने के लिए आपको पावर, साइकल और स्टार्ट इस तरह से बटन प्रेस करने होता है यह होता है डिले हैंड मतलब टाइम लगा कर आप मशिन सालू कर सकते हो यह डिप्ट सौफनर के लिए होता है जो यहाँ पर ऑप्शन दिया रहता है इसके पगल में वोटर लेवल, आप मैनुवल लेवल यहाँ से सेट कर सकते हो या फिर मशिन यह खुद बखुद लेती है यह वाश टाइम है, जो यहाँ इसके इंडिकेटर दिये वे रहते है यह दोने के लिए होता है, यह खंगालने के लिए होता है और यह सुकाने के लिए होता है अगर इसका टाइम आपको बढ़ाना है तो आप मांसून के बटन से 15 या 30 मिनिट एक्स्ट्रा लगा सकते हो स्टार्ट करने के पहले और यह इंटेंसी वाश है, अगर ज़्यादा गहराई से आपको कपड़े वाश करने हो इसके पहले भी मैंने इस कंट्रोल पैनल की लाई डेमो वीडियो बना ही है मेरे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर वो वीडियो भी आप प्लीज जरूर देखिए यहाँ पर दो सिंबॉल दिये हैं जिसमें से एक चाइड लॉक के लिए होता है यह दोनों बटन आप तीन सेकंड प्रेस करके कंट्रोल पैनल को लॉक कर सकते हो और फिर उसी बटन को दबा कर चाइड लॉक ओपन कर सकते हो और उसके बगल में जो एक सिंबॉल दिया यह एरर कोड शो करने के लिए होता है यहाँ पर दिये गए सारे प्रोग्राम आप साइकल के बटन से सिलेट कर सकते हो यह मॉडल वॉबल टेकनोलोजी के साथ साथ एक डिजिटल इन्वेटर मॉडल है मतलब इसकी मोटर में कोई बेल्ट नहीं लगा होता है टैंक्यू गाइस टैंक्स पर वाचिंग वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजें शेयर कीजें और चैनल को सब्सक्राइब कीजें और हमेशा की तरह फिर मिलते है नेक्श वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई